Students, good morning to all of you students. यहाँ पर एक लेटेस्ट यहाँ पर आपके लिए भर्ती आ चुकी है कि जो बच्चे यहाँ पर वेट कर रहे थे कि यहाँ पर आर्मी की भर्ती यहाँ पर कब आएगी, तो उनके लिए एक गुड न्यूज़ है यहाँ पर कि आर्मी की भर्ती जो है यहाँ पर आ चुकी है। और यहाँ पर देखेंगे कौन सी पोस्ट है और कितनी वैकेंसी है, ठीक है, क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है, फॉर्म कब से ऑनलाइन हो रहे हैं, ठीक है, ये सब आप आपको इस वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर रखें ताकि डेली की अपडेट्स जो है वो सबसे पहले आप तक यहाँ पर पहुँच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं राइफल मैन और राइफल वुमेन जीडी की जो है, यानी कि मेल फीमेल दोनों की 38 यहाँ पर वैकेंसी दी गई है, ठीक है, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है वारंट ऑफिसर पर्सनल असिस्टेंट, जिसमें दोनों अप्लाई कर सकते हैं बट वैकेंसी जो है वो एक है, ठीक है। वारंट ऑफिसर ड्राफ्टमैन में male candidate only one vacancy है इसमें, ठीक है। बाकी यहाँ पर देख सकते हैं राइफलमैन रिकवरी व्हीकल मैकेनिक जो है इसमें भी मेल कैंडिडेट है जिसमें एक वैकेंसी है। राइफलमैन प्लम्बर में मेल कैंडिडेट को सिर्फ अप्लाई करना है जिसमें एक वैकेंसी है, ठीक है। राइफलमैन एक्सरे असिस्टेंट के लिए जो है वो मेल ही अप्लाई कर सकता है जिसमें एक वैकेंसी है। टोटल 44 यहाँ पर वैकेंसी मिली है और ये वैकेंसी जो है ये है असम राइफल की तरफ से, ठीक है, office of the director general Assam Rifles Shillong, ठीक है। ये एडवर्टाइज निकाला गया है यहाँ पर। इसकी लास्ट डेट जो है वो है 28 जैन, ठीक है, 28 जनवरी को इसकी लास्ट डेट है। और ये फॉर्म जो है ऑनलाइन फिलअप होगा यहाँ पर। और recruitment rally will tentatively be held from onwards. सबसे पहले आपको यहाँ पर बता दें इसका एग्ज़ाम नहीं होने वाला है। सबसे पहले इसमें फिजिकल होगा और फिजिकल जो है वो मार्च में होगा और कहाँ पर होगा ये भी आपको वहाँ पर डेट वो बता देंगे कि कहाँ पर आपका जो है वो फिजिकल होने वाला है, लेकिन पहले आपका जो है फिजिकल होने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पर बताया गया है इन्होंने अप्लाई करना है, आपने जल्दी से हमें कांटेक्ट करना है। हमारा कांटेक्ट नंबर है, नोट कीजिएगा, eight zero eight two eight seven four one one zero पर आपने हमें व्हाट्सएप करना है, ठीक है। अब बात की जाए फिजिकल स्टैंडर्ड जो पोस्ट है जीडी की, जिसमें दोनों अप्लाई कर सकते हैं मेल फीमेल, उसमें हाइट कितनी चाहिए ये यहाँ पर बताया है। और चेस्ट जो है ओनली फॉर मेल कैंडिडेट के लिए है। मेल की जो हाइट है वो 170 सेंटीमीटर्स होनी चाहिए और फीमेल की 157 सेंटीमीटर्स फॉर ऑल ओवर जो है ऑल ओवर इंडिया के लिए जो है वैकेंसी निकाली गई है, ठीक है।
अब यहाँ पर नेक्स्ट आता है वारंट ऑफिसर का जो फिजिकल बताया गया है यहाँ पर, ठीक है, अलग अलग इसी तरह से पोस्ट में। अब यहाँ पर जो यहाँ पर कहा है कि लद्दाख रीजन के सिवा जो मेल कैंडिडेट हैं या फीमेल जो हैं उनके लिए जो रनिंग है वो रहेगी 2.4 किलोमीटर मेल की रनिंग है, 12 मिनट में कंप्लीट करनी है, ठीक है। और फीमेल को 1.6 किलोमीटर रनिंग है जो कि 8:30 मिनट पर कंप्लीट करनी है, ठीक है। साढ़े आठ मिनट इनको दिए जाते हैं। जो लद्दाख और रीजन से हैं मेल फीमेल उनके लिए अलग अलग यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। Candidate applying under the compassionate ground appointments की will be exempted from written exam test. अब इसमें कहा है कि इन्होंने इसमें एग्ज़ाम नहीं रखा है, ओनली आपको जो है फिजिकल क्लियर करना है, ठीक है। और इसमें जो क्वालिफिकेशन है, आप टेंथ पास हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। एज की बात की जाए तो 18 से 23 तक जो है वो एज रखी गई है फॉर जनरल कैटेगरी को। बाकी एज रिलैक्सेशन आपको मिलने वाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रेड कौन सा है, जनरल ड्यूटी है बोथ मेल फीमेल कैंडिडेट के लिए। रैंक राइफलमैन की है, टेंथ क्लास आपकी पास होनी चाहिए और 18 से 23 आपकी एज होनी चाहिए। नेक्स्ट बताया गया है अगर आप पर्सनल असिस्टेंट यानी कि वारंट ऑफिसर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हो, रैंक वारंट ऑफिसर है तो इसमें ट्वेल्थ आपकी होनी चाहिए और स्किल टेस्ट जो रखा गया है टेन मिनट जो है आपको 80 वर्ड्स पर मिनट यहाँ पर आने चाहिए, ठीक है। 18 से 25 इसमें एज रखी गई है। नेक्स्ट बात की जाए ड्राफ्टमैन वारंट ऑफिसर की, जिसमें ट्वेल्थ पास रखी गई है और तीन साल का diploma architectural assistantship for any recognised polytechnic college और इंस्टीट्यूशन। अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा किया है आर्किटेक्चरल का, जो मेल कैंडिडेट हैं, एज 18 से 25 है तो ये अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है लाइनमैन फील्ड, ठीक है, जो रैंक है राइफलमैन की, टेंथ आपकी पास होनी चाहिए और 18 से 23 आपकी इसमें एज रखी गई है, ठीक है। और यहाँ पर नेक्स्ट जो व्हीकल मैकेनिक है, रिकवरी राइफलमैन की रैंक है, टेंथ क्लास इसमें भी पास होनी चाहिए और इंडस्ट्रियल आईटीआई आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आईटीआई में अगर आपने मैकेनिक का कोर्स किया है तो आपके पास वो सर्टिफिकेट होना चाहिए और 18 से 25 आपकी एज है। अब नेक्स्ट आता है प्लम्बर की राइफलमैन रैंक है, टेंथ क्लास पास होनी चाहिए और आपको नॉलेज होनी चाहिए कुछ ट्रेड की, 18 से 23 आपकी इसमें एज रखी गई है, ठीक है। जैसे आईटीआई में आता है ना प्लम्बर का कोर्स, उस तरह से अगर आपने कोई कोर्स किया है तो उसमें आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट आता है एक्सरे असिस्टेंट, इसमें भी आपको जो है डिप्लोमा चाहिए, रेडियोलॉजी का डिप्लोमा होना चाहिए और एज 18 से 23 है, ठीक है।
और अगर आपको कोई डाउट आता है नीचे कमेंट सेक्शन में अपना कमेंट कीजिएगा, या फिर आप एक काम कर सकते हैं, अपना ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम का, उसको ज़रूर ज्वाइन करना टेलीग्राम को, क्योंकि वहाँ पर आपको ये पीडीएफ वहाँ पर ही प्रोवाइड की जाती है। और हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कीजिएगा, वहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल वहाँ पर मिलता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको बता दिया है इन्होंने कि इसमें जो है आपका क्या होगा, यहाँ पर फिजिकल होने वाला है, ठीक है। और ये शायद से आपका जो फिजिकल है ये शिलोंग में होगा, ठीक है। इन्होंने कहा है कि कैंडिडेट को जब भी फिजिकल की डेट आउट होती है उनको एडवाइस किया जाता है कि उनको वार्म क्लोथ्स अपने साथ लेके आने हैं, यानी कि गर्म कपड़े आपको अपने साथ लेने आने हैं। और आपने रिक्रूटमेंट रैली के टाइम आप अपने पेरेंट्स या फ्रेंड्स के साथ भी यहाँ पर वहाँ पर जा सकते हैं, ठीक है। सो फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको कोई क्यूरी है तो आप इस हेल्पलाइन नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं। ये आपको तीन नंबर दिए गए हैं, टाइमिंग यहाँ पर दिया गया है नाइन टू सिक्स, यहाँ पर टाइमिंग दिया है नाइन टू फाइव, ठीक है, सॉरी नाइन टू फोर यहाँ पर आपको टाइम दिया गया है। वर्किंग डे पे आपको कॉल कर सकते हैं, कोई भी क्यूरीज आपको है यहाँ पर तो, ठीक है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ। Students bye bye, take care.